करीब चार साल की लड़की अचानक सोते सोते उठ जाती है। उठने के बाद जैसे ही वह घर से बाहर निकलती है, दरवाजे पर आकर के खड़ी हो जाती है। वह अपने पापा को देख रही थी। उसके पापा ने उसकी माँ को मार दिया। मारने के बाद उसके जोड़ों जैसे जोड़ का हाथ होता है, वहाँ पे कट लगाता है। कट लगा करके सीने पर पैर रखता है। उसके बाद उस हाथ को उखाड़ लेता है। इस तरीके से शरीर के अलग अलग हिस्सों को उसी तरीके से कट लगाता है। कट लगाने के बाद उसको खींच करके उखाड़ दिया करता था या फिर उसको तोड़ करके अलग कर दिया करता था। जैसे जैसे टुकड़े अलग हो रहे थे, वैसे वो फ्रिज में उसको स्टोर कर रहा था। उसको ये डर था कि कहीं इससे दुर्गंध न आने लगे। जैसा यह बाप कर रहा था उसका, वो इतना मशगूल था, उससे यह इतना बेखबर था उससे कि उससे कोई देख भी रहा उसको पता भी नहीं था। अचानक ही बाप की नज़र अपनी बेटी पर पड़ जाती है। बेटी को देखता है, देखने के बाद उस बेटी को पुचकारता है और पुचकारने के बाद उसके लिए दूध का इंतजाम करता है, दूध उसको पिलाता है और दूध पिलाने के बाद उसको सुला देता है। शायद ये सोचकर उसने यह कत्ल किया था कि इस कत्ल का कभी किसी को पता ही नहीं चलेगा। लगभग चार साल का समय बीत जाता है और अदालत में इस छोटी सी बच्ची की गवाही होती है। वह बताती है कि पापा ने माँ को किस तरीके से मारा, किस तरीके से उसके छोटे छोटे टुकड़े करके बाहर फेंक देते थे। इस घटना से पूरे शहर में एक तरह से कोहराम मच गया था। लोग सोचने पर मजबूर हो गए थे, लोग डरने लगे थे। यह उस रात की बात थी जब पूरा देश दिवाली मना रहा था और लोग अपने अपने घरों में पटाखे छोड़ रहे थे और वह छोटे छोटे टुकड़े करके शहर में इधर उधर फेंक रहा था। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज निर्भीक। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, यह सच्ची घटना है राजस्थान प्रदेश के, वहां का एक जिला लगता है अलवर। अलवर की शहर कोतवाली से 31 अक्टूबर 2016 की रात लगभग ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर आर्यनगर कॉलोनी से एक फोन पहुंचता है। वो बोलते हैं कि क्या एसएचओ राम सिंह बात कर रहे हैं? सामने वाला व्यक्ति जब यह बात पूछता है तो एसएचओ कहते हैं कि हाँ, मैं राम सिंह बात कर रहा हूँ, क्या बात है? वो कहते हैं कि थैले में एक महिला है। वो कहते हैं कि क्या थैले में एक महिला है? तो वो कहता है कि हाँ, थैले में एक महिला है। दरअसल थैले में महिला का पैर रखा है, दाहिना पैर है। बताने वाला इतना सकपकाया हुआ था, इतना डरा हुआ था, जो बात कह रहा था उसके मुंह से कुछ और ही निकल रहा था। वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिरकार क्या बोले क्या ना बोले। पूरे शहर में पटाखे छूट रहे थे। उस वक्त भी जब राम सिंह को यानी कि एसएचओ को जैसे सूचना मिलती है, एसएचओ अपनी टीम के साथ उस घटना स्थल पर पहुंच जाते हैं और जाकर के देखते हैं कि एक थैले के अंदर एक महिला का पैर रखा हुआ है, वो भी झुलसा हुआ था, यानी कि जला हुआ था, और उसके जो उसका जो पैर था उसमें बिछिया पहनी हुई थी। बिछिया देख करके साफ साफ अंदाजा लगाया जा रहा था कि वह महिला शादीशुदा है। लाश किसकी है, यह एक सवाल था। इससे पहले कि पुलिस इस मामले की उच्च अधिकारियों को सूचना दे रही थी, बता रही थी कि यहाँ पर एक महिला का पैर मिला है, और देखते ही देखते अगले दो दिन के अंदर शहर के अलग अलग इलाकों से, चाहे वह चावड़ी पहाड़ी मोहल्ला हो, रंग भरिया की गली हो या राम मार्केट हो या बांस वाली गली हो, कबूतर पार्क के पास जगह हो, यहाँ अलग अलग इलाकों में एक जैसे थैलों के अंदर सात टुकड़े मिल जाते हैं और लोगों में एक दहशत का माहौल बन जाता है कि आखिरकार ये महिला कौन थी, कत्ल किसने किया है, क्यों किया है। कई तरीके के सवाल थे। ना केवल पुलिस जानना चाहती थी बल्कि पूरा अलवर शहर इस बात को जानना चाहता था कि आखिरकार जिस रात पूरे देश में दिवाली मना रहा था, पूरा देश दिवाली मना रहा था, उस रात पटाखे छोड़ रहे थे लोग, उसी रात एक व्यक्ति, यह कौन है कातिल, आखिरकार इस महिला की हत्या किसने की। पुलिस ने जितने भी जिले के आसपास थाने थे सभी में संपर्क किया यह जानने के लिए कि कोई महिला की गुमशुदगी की रिपोर्ट तो दर्ज नहीं है। और साथ ही जो शहर के सिटी सीसीटीवी कैमरे थे उनको भी खंगालना गया। पुलिस ने कुछ अपने मुखबिर भी लगा दिए ये जानने के लिए कि आखिरकार कहीं पता करिए कि कहीं कोई ऐसी घटना तो नहीं हुई है, प्रेम प्रसंग का मामला तो नहीं हुआ है। हालांकि पुलिस एक बात से थोड़ा इत्मीनान थी क्योंकि उस महिला के पैर में बिछिया था और बिछिया से यह अंदाजा लगाया गया था कि वह शादीशुदा महिला थी। हो ना हो, अब पुलिस जो भी पुलिस के पास एक कोशिश हो सकती थी तलाश करने की, या तलाश करने में जुट जाती है, लेकिन पुलिस को कोई भी सफलता मिलती अभी तक नहीं है। एसएचओ राम सिंह के दिमाग में ख्याल आता है कि क्यों ना डोर टू डोर एक अभियान चलाया जाए, एक सर्वे कराया जाए, ये देखने के लिए कि घर से कोई महिला गायब तो नहीं हुई है। अब जब यह बात देखी जाती है तो कुछ इलाकों को चिन्हित किया जाता है और इलाकों को चिन्हित करने के बाद डोर टू डोर पुलिस जाती है, दरवाज़ा खटखटाती है और दरवाज़ा खटखटाने के बाद पूछती है कि तुम्हारी बीवी कहाँ है, आ, कोई बच्चा मिलता है तो तुम्हारी माँ कहाँ है, या फिर कोई महिला मिलती है तो उस दूसरे के बारे में पूछा जा रहा था। तमाम तरह के सवाल किए जा रहे थे। सवाल करते करते पुलिस अलग अलग इलाकों में जा रही थी। कई दिन बीत जाते हैं लेकिन पुलिस आखिरकार करे तो क्या करे, समझ नहीं पा रही थी। तभी पुलिस एक अलवर के मोहल्ला होता है सक्कापाड़ी में पहुंच जाती है। यहाँ पर योगेश उर्फ चुच्चू नाम का व्यक्ति होता है, उसका दरवाज़ा खटखटाया जाता है और जैसे ही दरवाज़ा खटखटाया जाता है तो योगेश उर्फ चुच्चू निकलता है। जैसे ही उससे पूछा जाता है कि तुम्हारी बीबी कहाँ है, वो जैसे ही बीबी के बारे में बात होती है वह कहता है कि मेरी बीबी तो घरों में काम करती है, झाड़ू पोछा का काम करती है, अभी गई हुई है, शाम को वापस आ जाएगी। बताइए क्या बात है। पुलिस वाले कहते हैं कि कोई नहीं, कुछ नहीं, बस हम ऐसे ही एक सर्वे कर रहे हैं ये जानने के लिए कि आखिरकार एक महिला है जो गायब है, उस महिला की तलाश की जा रही है। पूरा शहर जानना चाहता था इस बात को। आखिरकार पुलिस यहाँ से पूछ करके चली जाती है, लेकिन पता नहीं पुलिस के दिमाग में क्या आता है। दो बजे फिर से इसी घर के दरवाजे के सामने जब पुलिस जाकर के खड़ी होती है तो पता चलता है कि इस घर के दरवाजे पर ताला लग चुका है।
ताला बंद था। आसपास के लोगों से पूछा जाता है कि योगेश उर्फ चुचू कहाँ पर है, तो ये आसपास के लोग कहते हैं कि जब यहाँ पर सुबह कुछ पुलिस वाले आए थे उसके बाद से इसने ताला लगाया और यहाँ पर वो है नहीं। अपनी बेटी को लेकर के, उसकी बेटी 4 साल की बेटी होती है और वह उस बेटी को लेकर के चला गया। उसकी बीवी साथ नहीं थी। जब ये आसपास के लोगों ने ये बात पुलिस को जानकारी दी तो पुलिस को लगता है कि हो ना हो शायद यहीं से कुछ रास्ता मिल सके। पुलिस ने उसके नंबर को सर्विलांस में लगाया और सर्विलांस में लगाने के बाद यह पता करने की कोशिश की कि आखिरकार यह है कहाँ पर। तो 4 नवंबर 2016 की रात को वह बात थी। आखिरकार हिसार का, जो हरियाणा का हिसार है, वहाँ पर एक हरिनगर मोहल्ला है, वहाँ पर रात के 2 बजे के आसपास इसकी लोकेशन मिलती है। पुलिस को जैसे ही लोकेशन मिलती है पुलिस तुरंत ही वहाँ पर संपर्क करती है। वहाँ के नज़दीकी पुलिस स्टेशन से संपर्क करने के बाद उस व्यक्ति की तलाश करती है और जब वहाँ पहुँचते हैं तो पता चलता है कि यह योगेश नाम का जो व्यक्ति होता है वह अपनी भांजी के घर पर गया हुआ था और भांजी के घर पर जैसे ही जाता है तो पीछे से पुलिस भी पहुंच जाती है। दरवाज़ा खटखटाती है पुलिस। अब इसको, इसकी जो भांजी थी, जो उसकी जो सास होती है सुनीता, निकल कर आती है, पूछती है कि क्या बात है, तो वो कहते हैं कि तुम्हारे घर में एक आदमी आया है, हमें दरअसल उसकी तलाश है, जिसका नाम वो योगेश उर्फ चुच्चू है। जैसे ही यह बात पूछी जाती है सुनीता कहती है घर के अंदर है, 4 साल की बेटी के वो साथ था। उसके बाद पुलिस उसको अपने साथ लेकर के आती है। साथ लाने के बाद उससे पूछा जाता है कि तुम्हारी बीवी कहाँ है, तब वो कहता है कि बीवी को मारकर उसकी हत्या करने के बाद उसने उसके टुकड़े करके शहर के अलग-अलग हिस्सों में फेंक दिया। अब पुलिस के लिए एक सवाल था कि आखिरकार तुमने अपनी बीवी का कत्ल क्यों किया था? तो उस, उसने एक कहानी सुनाई कि बिहार प्रदेश के पटना शहर की रहने वाली आरती उसकी पत्नी का नाम होता है। उम्र उसकी, उसकी उस वक्त जो थी 2016 में 25 साल के आसपास होती है। उससे पूछा जाता है कि तुमने अपनी बीवी को क्यों मारा, तब वह सोचकर बोलता है, कहता है कि मेरी बीवी बेइंतहा खूबसूरत थी, ज़्यादा ही खूबसूरत थी। उसको जब घर से बाहर निकला करती थी, काम करने जाया करती थी, तब उसे देख करके डर लगता था। ऐसा लगता था कि इसकी कहीं ना कहीं किसी ना किसी से अफेयर है। खुद वो पेंट का काम करता था या फिर हलवाई का काम करता था, लेकिन वह अपनी बीबी की खूबसूरती को लेकर के इनसिक्योर फील करता था। उसे लगता था कि कहीं ना कहीं किसी से इसका अफेयर जरूर चल रहा है, इसलिए बार-बार अपनी बीवी को टोकता था, रोकता था। बीबी इस बात पर थोड़ा सा नाराज होती थी, गुस्सा करती थी और इसी बात को देखते हुए दोनों के बीच में अक्सर झगड़े होते थे। झगड़े भी बेइंतहा होते थे। आखिरकार 30 अक्टूबर साल 2016 की बात है, पूरा देश दिवाली का पर्व मना रहा था, लोग घरों में खुशियां मना रहे थे, पटाखे छोड़ रहे थे। इसी बीच में इन दोनों के बीच में किसी बात को लेकर के कहा सुनी हो जाती है।
महिला कहती है अपने पति से कि तुम इस मकान को कब बेच रहे हो? वो कहता है कि जल्दी बेच दूँगा और देखते देखते लड़ाई कब उन्होंने विकराल रूप धारण कर लिया पता ही नहीं चलता। जो उसका पति होता है गुस्से में आता है, अपनी बीबी के ऊपर वह केरोसिन डालता है और उसमें आग लगा देता है। काफ़ी उसकी जो बीबी होती है काफ़ी चीखती चिल्लाती है, लेकिन कुछ देर के बाद उसका दम निकल जाता है, यानी कि वह मर जाती है। वह मर जाती है, उसके बाद वो अपनी बीबी की लाश को अब कहाँ से कैसे ठिकाने लगाए वो समझ नहीं पा रहा था। बेटी घर में आराम से इत्मीनान से सो रही थी, 4 साल की बेटी थी। इसी बीच में वह अपनी उस पत्नी की लाश जो सब्जी वाला चाकू होता है उससे वह टुकड़े करता है। वो बताता है कि जब जब उसको बकरे के मीट खाने की ज़रूरत पड़ती थी तो वह मंडी जाया करता था, तो देखता था कि कसाई किस तरीके से बकरे को काट रहा है, किस तरीके से उसके हिस्से को तोड़ता था, किस तरीके से खाल को वो निकाल करके उसके बाद वह अलग-अलग छोटे-छोटे टुकड़े करता था। ठीक उससे वहाँ से वो तरीका सीखा था। सीखने के बाद जितने भी शरीर के अंदर जोड़ होते हैं उन जोड़ों को उसने खाल को काटता था और शरीर को तोड़ दिया करता था। लेकिन इसी बीच में उसकी बेटी आती है और बेटी आने के बाद वह दरवाजों से लग करके बैठ जाती है। उसे नहीं पता था कि पापा क्या कर रहे हैं। वह धीरे-धीरे करके उस अपने पत्नी के हर एक हिस्से को तोड़ता था, मरोड़ता था। गर्दन उसने अलग की, शरीर के अलग-अलग टुकड़े किए। टुकड़े करने के बाद उसने फ्रिज के अंदर उसको लोड कर दिया और फ्रिज में वह सारे टुकड़े भर देता है। रात को ही उसे मौका मिलता है और कुछ थैलों के अंदर भरकर उसने शरीर के अलग-अलग हिस्से, शहर के अलग-अलग हिस्सों में वह फेंकना शुरू कर देता है। 30 अक्टूबर 2016 की रात को भी कुछ टुकड़े फेंकता है। 31 अक्टूबर 2016 की रात को भी वो कुछ टुकड़े फेंकता है, यानी कि अपनी बीबी के हर एक हिस्से को शहर के इधर-उधर इलाकों में फेंक देता है। लेकिन वह नहीं जानता था कि एक टुकड़ा जो थैले के अंदर था, पैर का हिस्सा था, वह जाकर के किसी व्यक्ति को मिलेगा, पुलिस के पास पहुंचेगा और पुलिस इस घटना तक पहुँच जाएगी। आखिरकार पुलिस ने उस व्यक्ति को कब्जे में लिया, उस चाकू को भी कब्जे में लिया, साथ ही फ्रिज को देखा खोल करके वहाँ से जो सबूत थे वह सबूत भी जुटाए और उस घर के जो भी अलग-अलग हिस्से में देखा जहाँ पर उसने जिस तरीके से घटना को अंजाम दिया था, उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार करने के बाद उसको भे जेल में भेज दिया जाता है। 4 साल की उसकी जो बच्ची थी, उसकी परवरिश की जो जिम्मेदारी होती, परिवार के बाकी जो लोग थे वहाँ पे उनके जिम्मे जाती है। बताया जाता है कि बीबी का कत्ल करने के बाद वह सीधा अपनी बेटी को लेकर के अपनी बहन के पास गया था और बहन से जाकर के बोला था कि बहन, मैंने इस तरीके से अपनी बीबी का कत्ल कर दिया है, क्या करूँ।
तो उसकी बहन ने उसको घर के दरवाजे से बाहर निकाल दिया, कहा कि इतना बड़ा कांड करके आए हो, तुम्हें इस घर में आने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे कदम इस घर में अब भविष्य में कभी पड़ने नहीं चाहिए। उसकी बहन निकाल देती है और वह अपने घर आता है, तब जा कर के उसके शरीर के अलग अलग हिस्से करता है। अब आखिरकार मामला अदालत पहुंचता है, पुलिस जो होती है वो चार्जशीट लगाती है। चार्जशीट लगाने के बाद सुनवाई होती है। सुनवाई होने के बाद 28 अक्टूबर 2020 को अपर जिला जो सेशन न्यायाधीश होते हैं संख्या नंबर तीन संदीप आनंद की अदालत ने इस आरोपी जिसका नाम योगेश उर्फ चुचू होता है, इसको आजीवन कारावास की सजा सुनाई जाती है। साथ ही इसको तीस हजार का जुर्माना भी लगाया जाता है। अखबारों में जब यह खबर प्रकाशित होती है तो बताया जाता है कि इस घटना में न केवल शहर में दहशत फैल गई थी, लोग डरने लगे थे कि आखिरकार ऐसा कौन व्यक्ति है जिसने किसी महिला की हत्या की और जो चार साल की बेटी जिसको उसने सीने से लगाया, उसके लिए दूध का इंतजाम किया था, उसको बाद में जाकर के सुला देता है। उसी बच्ची ने, उसी बिटिया ने पुलिस को पूरी जानकारी दी थी, पुलिस को बताया था, तब जाकर के इसके पीछे हत्याकांड की असली वजह का पता चल पाया था। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य यह है कि आपको जागरूक किया जाए, क्योंकि उस महिला के बारे में जब पुलिस ने पता किया तो उस महिला का किसी के साथ अफेयर था ही नहीं, जैसा जांच में पता चला था। इसलिए कोई भी कदम उठाने से पहले हर पहलू पर विचार करना चाहिए, शक के बिना पर कोई भी निर्णय नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा है आप हमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उससे हमारा हौसला बढ़ता है। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।